ashok gehlot ने 5 दिसंबर शिवगंज में कांग्रेस दफ्तर का उद्घाटन करते हुए एक सनसनीखेज रहस्य उद्घाटन किया। उन्होंने कहा था कि जुलाई अगस्त में sachin pilot की अगुवाई में हुई बगावत के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह कुछ बागी विधायकों से मिले थे, जिन्हें बाद में इसकी शर्मिंदगी भी हुई। वे किस तरह उन्हें गहलोत सरकार गिराने के उन्हें संकल्प के बारे में आश्वस्त कर रहे थे। गहलोत ने कहा था कि उन विधायकों ने बताया कि कहां सरदार पटेल और कहां ऐसे गृह मंत्री। गहलोत ने यह भी आरोप लगाया था कि केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी वहां मौजूद थे और वे ऐसा दिखावा कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट और हाईकोर्ट के जजों के साथ वो बात कर रहे हैं, ताकि फैसला उनकी सरकार के खिलाफ और बागियों और भाजपा के पक्ष में आए। वहीं भाजपा के राज्यसभा सांसद जफर इस्लाम भी थे, जिनके बारे में उनका आरोप है कि मध्य प्रदेश में कमलनाथ सरकार गिराने में उनकी बड़ी भूमिका रही थी। वहीं गहलोत पहले ही कह चुके हैं कि मध्य प्रदेश की बागियों के साथ करने वाली पूरी टीम वही थी जिन्हें राजस्थान की बागियों की देखभाल के लिए लगाया गया था। बता दें, शाह और भाजपा ने हालांकि गहलोत के बयान का खंडन नहीं किया और इससे उन लोगों की काफी निराशा भी हुई थी जिन्हें लगता था कि पायलट गहलोत का तख्ता पलट कर देंगे और इसके एवज में उन्हें भी पुरस्कार मिलेगा। जब उन्होंने शाह का भरोसा जीत लिया तो मुख्यमंत्री के बयान का अर्थ भी यही हुआ कि उनके पास बहुत सारी सूचनाएं आई और शायद इनमें से उनके खिलाफ तख्ता पलट की साजिश करने वाले पायलट और दूसरे लोगों की रिकॉर्डिंग भी शामिल है। उन्होंने कहा कि यह साजिश खत्म नहीं हुई है, भाजपा उनकी कुर्सी गिराने का एक और कोशिश कर सकती है, लेकिन इस बारे में बोलना यही वक्त गहलोत से चुना गया क्योंकि उनके आदेश है कि पायलट समेत अधिकतर बागियों पर अब और ज्यादा अधिक भरोसा नहीं किया जा सकता। दिल्ली में नेताओं का एक धड़ा उनसे कुछ ऐसी बागियों को कैबिनेट आधिकारिक पदों में समाहित करने को कह रहा है जो पायलट के नजदीकी थे, लेकिन गहलोत को लगता है कि ऐसा करना उन निष्ठान विधायकों से अन्याय होगा जो 1.5 महीने से होटलों में रहे। गहलोत ने भाजपा की मदद से कांग्रेस सरकार को अस्थिर करने और अपनी नई पार्टी बनाने और उस समय जून में होने वाले उपचुनाव में उतरने की पायलट की योजना के बारे में आलाकमान को पहले ही बता दिया था। पायलट के विद्रोह में उतरने में जून में पहले से ही रोकने में आलाकमान की आनाकानी की वजह से ही सूबे में कांग्रेस, जिसने चुनाव में भाजपा को बुरी तरह मात दी थी, स्थानीय निकायों, पंचायतों और जिला परिषद चुनावों में बराबरी के मुकाबले पर आ गई थी। इन चुनावों के नतीजे जिसमें सूबे के लगभग 2/3 हिस्से आते हैं, बता दें 2018 में विधानसभा चुनाव का तकरीबन दोहरा साबित हुआ, जिसमें निर्दलीय को अच्छी खासी बढ़त हुई थी। गहलोत का कहना था कि कांग्रेस को भाजपा से ज्यादा वोट मिले और 2015 में पिछले चुनावों में उसके प्रदर्शन में सुधार आए। भाजपा अध्यक्ष सतीश पुनिया कहते हैं, कांग्रेस ने उन इलाकों में बेहतर प्रदर्शन किया जहां इसने मुस्लिम बहुमत वाले वार्ड बनाए थे और पूर्व राजस्थान में जहां इसकी मौजूदगी भाजपा के मुकाबले मजबूत रही। उनका कहना था कि पंचायत चुनाव जिसमें 2 करोड़ मतदाता है, मैं भाजपा में 14 लाख वोटों से बढ़त बनाई है, जबकि शहरी निकायों में कांग्रेस की 2888 वोट से बढ़त हासिल हुई थी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह दोतसारा कहते हैं कि पार्टी उम्मीदों के मुताबिक प्रदर्शन नहीं कर पाई क्योंकि उन्होंने नए संगठन का गठन अभी तक नहीं किया। गहलोत जानते हैं कि आलाकमान ने पायलट के साथ कोई वादा नहीं किया था, जिसका दावा उनके समर्थक कर रहे हैं। पायलट कैंप के बागी बेचैन होने लगे हैं और उनमें से कुछ से लगातार गहलोत संपर्क साध रहे हैं और इनके एवज में पायलट को उन्हें अपने साथ रखने के लिए कुछ न कुछ परितोषक देते रहते हैं, यानी कि सफाई देते रहते हैं। साफ है कि भाजपा ने ग्रामीण इलाकों में और कांग्रेस ने शहरी इलाकों में बेहतर प्रदर्शन किया। यही सबक है कि जिन पर दोनों पार्टियों ने अपनी आगे की रणनीति तय करनी है। Bureau report, SPN9 news.